Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logic Pathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं 28th of June 2023 के important current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप लोग टेलीग्राम पर डायरेक्टली भी सर्च कर सकते हैं logic Pathshala 16। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। Success is simple, do what's right the right way at the right time. देखिए, सक्सेस ना बहुत कठिन नहीं होता, एक सिंपल होता है, लेकिन आपको क्या करना होता है, आपको सही चीज़ करनी होती है सही तरीके से, वो भी सही टाइम पे। क्योंकि अगर आप एक सही टाइम पे देखिए अपनी चीज़ों को नहीं स्टार्ट करोगे, अपनी चीज़ों को नहीं करोगे ना, तो कहते हैं ना कि जब एक बार टाइम निकल जाता है तब आप उसको दोबारा से नहीं कर पाएंगे या वो टाइम आपके लिए वापस नहीं आ पाएगा। इसलिए हमेशा सही समय पे सही तरीके से सही काम को करेंगे तो सक्सेस आपको ज़रूर मिलेगी। तो चलिए आज एक इम्पॉर्टेंट डे से शुरू करती हैं, वर्ल्ड एमएसएमई डे यानी micro small and medium enterprises day. ये कब मनाया जाता है? 27 जून को ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन को सेलिब्रेट करने का देखिए उद्देश्य क्या है कि जो एमएसएमई है उसकी सिग्निफिकेंस, उसकी महत्व के बारे, उसकी महत्व को उजागर करना, और ये हमारी कंट्री की जो इकोनॉमी है उसकी बैकबोन है। कैसे ये उसमें क्रूशियल रोल प्ले करता है, यानी कैसे उसमें ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, उसके बारे में हाईलाइट करना, यानी लोगों को बताना। अब आते हैं इसकी थीम। तो इसकी थीम क्या रही इस बार की? Future ready MSMEs for India at the rate hundred. तो ये इसकी थीम रही है, इसे हमें याद रखना है। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है देखिए, Kyriakos Mitsotakis has been sworn in as a prime minister of which country? तो क्यारिकोस मित्सोटाकिस ने किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में अभी शपथ ली है? हाल ही में देखिए ये इन्हों ग्रीस के जो है प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं और इन्होंने अभी हाल ही में शपथ भी ली है। ये यहाँ के सेकंड टर्म के लिए यानी अपने दूसरे कार्यकाल के लिए प्राइम मिनिस्टर जो है बने हैं। ग्रीस की बात करें, कैपिटल है एथेंस और ग्रीस की करेंसी है यूरो। बात करें फ्रेंड्स कुछ और अब न्यू अपॉइंटेड प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट की, ये भी रिसेंट अपॉइंट हुए हैं। देखिए फिनलैंड में प्राइम मिनिस्टर बने हैं पेट्री ओरपा, सना मारिन की जगह पे ये अपॉइंट हुए हैं। लातविया में नए प्रेसिडेंट बने इदगर्स रिंकीविक्स। टर्की के नए प्रेसिडेंट बने रिसेप तैयब एर्दोगन, ये री इलेक्ट हुए हैं। नाइजीरिया के प्रेसिडेंट बने बोला अहमद टिनुबू। नेक्स्ट देखिए पराग्वे के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? सैंटियागो पेना।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in the global competitiveness index 2023? तो जो भी वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक आया उसमें भारत कौन से रैंक पे है? तो इंडिया की रैंक है फ्रेंड्स इसमें 40। तो इंडेक्स ज़रूर ध्यान रखिएगा, उसमें इंडिया की रैंक नंबर 1 पे कौन सी कंट्री है ये आप लोग ज़रूर याद रखें। तो इसमें भारत 40 पे है और इसमें डेनमार्क नंबर 1 पे है, देन आयरलैंड है और तीसरे नंबर पे है स्विट्ज़रलैंड। इसे रिलीज़ किसने किया है? तो international institute for management development के द्वारा जो है इस इंडेक्स को जारी किया गया। तो याद रखिएगा भारत कौन से नंबर पे है इसमें, भारत है 40 नंबर पे। बात करें कुछ रिसेंट और इंडेक्स की, तो देखिए अभी ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स आई थी जिसमें इंडिया रहा 127 पे और आइसलैंड ने उसमें टॉप किया। हैंके एनुअल मिजरी इंडेक्स जो आई थी उसमें इंडिया की रैंक रही 103rd और जिम्बाब्वे रहा नंबर 1 पे। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंक रही 161 और नॉर्वे रहा नंबर 1 पे। World bank's logistic performance index में भारत कौन से रैंक पे रहा है? 38th रैंक पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following city will host urban 20 mayoral summit on 7 to 8 July 2023? कौन सा शहर 7 से 8 जुलाई 2023 को अर्बन 20 मेयरल शिखर सम्मेलन की मेज़बानी करेगा? तो फ्रेंड्स इसकी मेज़बानी कौन सा शहर करेगा? याद रखिएगा अहमदाबाद जो है इसकी मेज़बानी करेगा। जो मेयरल, अ, समिट है इसमें देखिए एक्सपेक्ट क्या किया जा रहा है कि जितने भी, अ, सेवरल सिटीज़ यानी कई शहर के नेता हो गए और जी ट्वेंटी नेशंस के जो मेयर्स हैं उनके आने की उम्मीद है, मतलब ये वो आएंगे जो इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं। तो आपको सिंपल यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये समिट जो है कौन से शहर में होगा, तो इसका आयोजन होगा अहमदाबाद में। जी ट्वेंटी से रिलेटेड बात करें कुछ और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ की, तो देखिए G twenty labour engagement summit कहाँ पे हुआ? पटना बिहार में। G twenty agriculture ministerial meeting कहाँ पे हुई? हैदराबाद तेलंगाना में। साइंस ट्वेंटी मीटिंग हुई भोपाल मध्य प्रदेश में। वुमेन ट्वेंटी जो समिट हुआ था ये महाबलीपुरम तमिलनाडु में हुआ था। और चौथी एजुकेशन वर्किंग ग्रुप की जो मीटिंग है कहाँ पे हुई? पुणे महाराष्ट्र में। तो बार बार देखिए जब आप पढ़ेंगे तो आपको डेफिनेटली ये बहुत ही आसानी से आप वो इनको याद कर पाएंगे।
नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, Indian Renewable Energy Development Agency has set up a state of the art business centre at which city. तो भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी ने किस शहर में एक अत्याधुनिक बिजनेस सेंटर स्थापित किया है? तो इसे कहाँ पे स्थापित किया है फ्रेंड्स? तो ये बिजनेस जो सेंटर है इसे न्यू दिल्ली में स्थापित किया गया है। ये जो नया ऑफिस है देखिए, ये क्या करेगा देखिए कि जो यूज़ ऑफ पेपर होता है उसे एलिमिनेट करने और पूरी ऑर्गेनाइजेशन को एक डिजिटल वर्क फ्लो में लेके आने के लिए जो नई टेक्नोलॉजी हो गई या नई इनोवेटिव सॉल्यूशंस हैं वो सारी चीज़ें इसमें जो है शामिल हैं। तो पेपर का यूज़ कम करके डिजिटली चीज़ें करने की कोशिश की जाएगी और उसमें ये जो बिज़नेस सेंटर है काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। तो कहाँ पे इसको ओपन किया गया है? तो ये बिज़नेस सेंटर खोला गया है न्यू दिल्ली में। अगला question, the first hydrogen powered trains in India are expected to start from which state by the end of 2023? Bharat में देखिए पहली जो हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन है वो 2023 के अंत तक किस राज्य से शुरू होने की उम्मीद है? तो ये किस राज्य से शुरू होगी? हरियाणा से। और इसी साल के अंत तक जो है ये अभी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इसको स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो जो जिंद डिस्ट्रिक्ट है उसी के पास, उस वहीं पे ही नियर Railway स्टेशन पे वहीं से ही जो है इसको शुरू किया जाएगा। ये जो प्लांट है, ये development of this plant has reached the final stage, ये फाइनल स्टेज तक पहुंच गया है और इसमें जो हाइड्रोजन है उसको वाटर से प्रोड्यूस किया जाएगा। अच्छा, अगर हम बात करें कि सबसे पहले पूरे वर्ल्ड में हाइड्रोजन ट्रेन कहाँ पे चली है, तो अगर इसकी बात करें तो आपका क्या सही आंसर होगा? राइट आंसर इज़ जर्मनी. तो अब इंडिया भी देखिए इसको शुरू कर रहा है और इस साल के अंत तक हरियाणा से जो है इसकी शुरुआत हो जाएगी। हरियाणा से बात करें कुछ current affairs की, तो क्योंकि हरियाणा सरकार ने जो है अभी कैंपेन को लॉन्च किया था जो कि वेस्ट कलेक्शन के बारे में अवेयर करने के लिए शुरू किया गया। हरियाणा की सरकार ने जो पद्म अवार्ड्स विनर्स रही हैं उनको टेन थाउजेंड मंथली पेंशन देने की अनाउंसमेंट की। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर जो है मनोहर लाल खट्टर, उन्होंने जो है अभी integrated water resources action plan को लॉन्च किया। हरियाणा जो है पहला स्टेट बना जहाँ पे जो Railway नेटवर्क है वो हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रीफाइड हो गया है। हरियाणा की सरकार ने लॉन्च किया निरोगी हरियाणा प्रोजेक्ट को। इसके अलावा यहाँ पे गुड गवर्नेंस को प्रमोट करने के लिए अवार्ड्स की शुरुआत की गई। हरियाणा की सरकार ने जो पेट डॉग्स हैं उनके लिए रजिस्ट्रेशन को मैंडेटरी किया है। वर्ल्ड के लार्जेस्ट जो जंगल सफारी पार्क है ये कहाँ पे ओपन हुई है? हरियाणा स्टेट में।
नेक्स्ट ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, हरियाणा की सरकार ने मातृशक्ति उद्यमिता स्कीम को शुरू किया। इसके अलावा हरियाणा सरकार ने कौशल रोजगार निगम वेब पोर्टल को भी लॉन्च किया। तो ये हमारी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है हरियाणा से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following state government to build first under water tunnel at a cost of six thousand crore rupees in the state. तो 6000 करोड़ रुपए की लागत से पानी, पहली पानी के नीचे जो सुरंग है वो किस राज्य में बनाई जाएगी? तो ये कहाँ बनाई जाएगी? असम स्टेट में इसे कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। तो असम में नुमालीगढ़ और गोहपुर के बीच पहली असम की पानी के नीचे सुरंग का निर्माण किया जाएगा। असम की बात करते हैं, कैपिटल है दिसपुर, चीफ मिनिस्टर हैं हिमंता विश्व शर्मा, गवर्नर हैं गुलाब चंद कटारिया, लोकसभा सीटें हैं 14, राज्यसभा सीटें हैं 7 और असेंबली सीट है 126। वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है माजुली आइलैंड, ये असम में ब्रह्मपुत्र रिवर पे है। इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क कौन कौन से हैं देखिए, काजीरंगा, नामेरी, मानस नेशनल पार्क, डिब्रू साइखोवा, औरंग, रायमोना और देहांग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये है असम के इम्पॉर्टेंट नेशनल पार्क। अभी आपको याद होगा रिसेंटली देखिए असम के स्टेट, असम स्टेट के द्वारा आयुष्मान स्कीम शुरू की गई थी और एक साथ देखिए लार्जेस्ट बिहू परफॉर्मेंस देखिए असम ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी क्रिएट किया था। अगला question, which insurance company limited has launched the Nishchit pension plan. तो निश्चित पेंशन प्लान जो योजना है, इस योजना को किसने शुरू किया है? Aditya Birla Sun Life insurance ने। तो अब इसका प्लान का क्या मतलब है देखिए, तो ये जब रिटायरमेंट देखिए हो जाती है तो रिटायरमेंट के बाद जो पॉलिसी होल्डर्स होंगे उनके लिए जो प्लान्स होंगे, पेंशन प्लान्स होंगे, उनको इनेबल करेगा। मतलब आपको निश्चित ही जो है वो पेंशन मिलेगी आपकी रिटायरमेंट के बाद। ठीक है, तो इसी प्लान को कहा गया है निश्चित पेंशन प्लान। कुछ और फैसिलिटीज़ की बात करें बैंकिंग सेक्टर में जो लॉन्च हुई, जैसे एक्सिस बैंक ने लॉन्च किया था one view feature on its mobile application पे। कोटक महिंद्रा बैंक ने लॉन्च किया था active money auto sweep account. Indian Overseas Bank ने इंट्रोड्यूस किया माई अकाउंट माई नेम को। साउथ इंडियन बैंक ने लॉन्च किया digital platform for hassle free account opening. लोगों को दिक्कत ना हो, आराम से वो अपना अकाउंट ओपन करे, उसके लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया।
अगला क्वेश्चन देखिए, prime minister Narendra Modi ji has recently awarded the Order of the Nile, it is the highest honour of which country? तो अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किया गया है। ये किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? तो ये है इजिप्ट का हाईएस्ट जो है ऑनर है। याद रखेंगे नाम क्या है इसका, ऑर्डर ऑफ द नाइल। तो इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट हैं अब्देल फताह अल सिसी, उन्हीं के द्वारा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को ये ऑनर दिया गया है और ये थर्टीन्थ हाईएस्ट स्टेट ऑनर है जो कि अलग-अलग कंट्री के द्वारा मोदी जी को दिया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं कि एक फ़ोटो आपको दिख रही होगी, इसमें आप देखिए कि जो अभी तक मोदी जी को जो अवार्ड मिले हैं अलग-अलग कंट्रीज़ के द्वारा उसके नाम दिए हैं। जैसे अभी तो इजिप्ट के द्वारा मिला, सऊदी अरेबिया ने भी इन्हें order of the Abdulaziz Al Saud से सम्मानित किया था। इसके अलावा आप यहाँ पे और देख सकते हैं, देखिए फिजी वाला भी प्रेजेंट दिया गया था, companion of the order of Fiji. Papua New Guinea के द्वारा दिया गया था companion of the order of Logohu. तो ये कंट्रीज़ के हाईएस्ट ऑनर हैं जो कि किसे मिले हैं, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को दिए गए हैं। अगला question, who has been named the prestigious Sahitya Akademi Bal Sahitya Puraskar for the novel. तो इनके नोवेल का नाम क्या है, पेरू मा जायते कुंची थालुकल। तो ये नोवेल का नाम है और इसी नोवेल के लिए साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार से किसे नामित किया गया है? सही आंसर है प्रिया एएस को ये अवार्ड मिला है। तो आप इनके नोवेल का नाम देखिए ज़रूर ध्यान रखिएगा। ऑल्सो इनको केरल साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला है फॉर चिल्ड्रंस लिटरेचर, यानी इसी सेम नोवेल के लिए 2020 में उनको चिल्ड्रंस लिटरेचर के लिए केरल साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला था। कुछ रिसेंट अवार्ड्स की बात करें तो देखिए अभी क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अवार्ड जीता। ओलंपिक ऑर्डर जो अवार्ड है ओलंपिक इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा किसे मिला, टेड्रोस गेब्रियस को। First professor Kothapalli Jayashankar award किसे मिला, आचार्य गोपी जी को। जर्मन पीस प्राइज़ मिला सलमान रुश्दी को। फोर्टी फिफ्थ यूरोपियन एसे प्राइज़ मिला अरुंधति रॉय को उनके एसे आज़ादी के लिए। अगला question, who has been honoured by the Indian Medical Association award for his contribution to the medical field. तो मेडिकल फील्ड में जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा उसके लिए उन्हें इंडियन मेडिकल एसोसिएशन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किसे मिला है ये अवार्ड? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स डॉक्टर के वेणुगोपाल जी को ये अवार्ड दिया गया है। तो मेडिकल फील्ड में उनके कंट्रीब्यूशन के लिए उन्हें अवार्ड मिला है और ये अवार्ड कब रिसीव होगा? फर्स्ट जुलाई को न्यू दिल्ली में जो है एक फंक्शन है, अवार्ड फंक्शन, उसी दौरान जो है उन्हें ये अवार्ड रिसीव होगा।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चंस का सिलसिला हो जाता है कंप्लीट। चलिए कवर करते हैं स्ट्रेटेजी के, के क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन है, which of the following places is known as the grape capital of India. तो यहाँ कुछ प्लेसेस के नाम दिए हैं, इसमें बताना है कि भारत की अंगूर राजधानी के रूप में किसे जाना जाता है। सही आंसर है नासिक। तो नासिक डिस्ट्रिक्ट जो है ये महाराष्ट्र स्टेट में है और इसे ग्रेप कैपिटल ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। अच्छा, अगर हम बात करें फ्रेंड्स, कुछ और मैं आपको रिवाइज़ करा देती हूँ, जैसे निकनेम होते हैं, जैसे सिटी ऑफ लेक। तो सिटी ऑफ लेक किसे कहते हैं? याद रखिएगा उदयपुर को कहा जाता है। सिटी ऑफ पर्ल्स अगर पूछें तो किसे कहती हैं? हैदराबाद शहर को। इसके बाद फ्रेंड्स सिटी ऑफ नवाब पूछा जाए तो किसे कहा जाता है? लखनऊ शहर को। ऑरेंज सिटी के नाम से कौन सा शहर जाना जाता है? Right answer is Nagpur. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following crop is an example of kharif crop. अब यहाँ आपको कुछ फसलों के नाम दिए हैं, बताना है कि इनमें से कौन सी फसल जो है ये खरीफ फसलों का उदाहरण है। आंसर इज कॉटन. तो कॉटन जो है फ्रेंड्स एक खरीफ फसल है। अच्छा, खरीफ अगर क्रॉप्स की बात करें तो खरीफ क्रॉप्स को मॉनसून क्रॉप्स भी कहा जाता है क्योंकि इनको कल्टीवेट किया जाता है मॉनसून सीज़न में। ये जो क्रॉप होती है, फसलें होती हैं, इनको बोया जाता है रेनी सीज़न की शुरुआत में और मानसून सीज़न में इनको जो है इनकी कटाई हो जाती है। अब एग्जाम्पल्स की बात करें कि खरीफ जो फसलें हैं उनके कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं, तो हो जाएगा जैसे राइस हो गया आपका, मेज़ हो गया, देखिए रागी, बाजरा हो गया, इसके अलावा फ्रेंड्स ग्राउंड नट हो गया, कॉटन, ये सभी जो है खरीफ फसलों के उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, Srisailam hydro electric power plant is built on which river. तो जो Srisailam hydro electric power plant है किस नदी पर बनाया गया है फ्रेंड्स? तो सही आंसर होगा इसे बनाया गया है कृष्णा रिवर पे। और कौन से स्टेट में ये? आंध्र प्रदेश के कुरनूल डिस्ट्रिक्ट में ये लोकेटेड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The Koyna, Tungabhadra and Bhima rivers are the major tributaries of the which of the following river. तो कोयना, तुंगभद्रा और जी भीमा नदी है, ये किस नदी की प्रमुख सहायक नदी है? आंसर हो जाएगा कृष्णा रिवर की ही ये प्रमुख सहायक नदी है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The famous cultural site Rani ka Vav, जिसे कहेंगे Queen Stepwell, is situated on the banks of which river? तो फेमस जो रानी का वाव है किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये लोकेटेड है सरस्वती रिवर के तट पर। और ये कौन से स्टेट में लोकेटेड है? अगर स्टेट की बात करते हैं तो ये गुजरात स्टेट में लोकेटेड है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे क्वेश्चंस भी कंप्लीट हो गए हैं। चलिए अब हम कवर कर लेते हैं कल के रिवीजन क्वेश्चंस को। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, which bank has sign a MOU with Tamil Nadu state rural livelihood mission. तो किस बैंक ने तमिलनाडु राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के साथ में एक समझौता किया है? तो कौन सा बैंक है? Indian Overseas Bank. Next question है, which state government has launched PCTS mobile application to ensure better health care. तो PCTS मोबाइल एप्लीकेशन को किसने लॉन्च किया है? राजस्थान गवर्नमेंट ने। Who has flagged off Bharat in Paris campaign with a short marathon at Jawaharlal Nehru Stadium in New Delhi? Bharat in Paris अभियान को हरी झंडी किसने दिखाई? अनुराग ठाकुर ने। Which IIT has recently proposed a sport quota with the aim to boost diversity? तो स्पोर्ट कोटा का जो प्रस्ताव है ये दिया है आईआईटी मद्रास ने। Union Home Minister Amit Shah has recently inaugurated the construction of the Balidan Stambh in which city? तो ये जो बलिदान स्तंभ है इसका निर्माण किया जा रहा है श्रीनगर में और इसका उद्घाटन अमित शाह ने किया। Who has inaugurated the Medha Rail Coach Factory in the Sangareddy district of Telangana? तो इसका उद्घाटन किया है तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने। नेक्स्ट है the eighth global pharmaceutical quality summit was held in which city? आठवां वैश्विक फार्मास्यूटिकल गुणवत्ता शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? आंसर इज मुंबई शहर में। What is the rank of India Institute of Science Bengaluru? तो आई आई अगर आईआईएससी बेंगलुरु की बात करती हैं तो अभी टाइम्स हायर एजुकेशन की जो एनुअल एशिया यूनिवर्सिटी की रैंकिंग आई इसमें कौन से नंबर पे है ये इंस्टीट्यूट? तो इसकी रैंकिंग है फोर्टी एट्थ और चाइना की जो शिंगुआ यूनिवर्सिटी है वो इसमें रही है नंबर वन पे। इंडिया ने अभी एक म्यूचुअल रिकग्नाइजेशन एग्रीमेंट किस कंट्री के साथ में साइन किया है? आंसर इज यूएई में के साथ। तो यहाँ हमारे क्वेश्चंस भी कंप्लीट हो गए फ्रेंड्स। कल आप लोगों से हमने दो क्वेश्चन पूछे थे। पहला था कि एक बुक का नाम था life well spent four decades in the Indian foreign service, ये बुक किसने लिखी? सतीश चंद्र ने।
सेकंड था कि जो गुवाहाटी हाई कोर्ट है, सॉरी गुवाहाटी Railway स्टेशन है, उसे ईट राइट सर्टिफिकेट मिला था। तो आपने सभी ने बिल्कुल देखिए सही आंसर करे दोनों क्वेश्चन के फ्रेंड्स। आज के हमारे कमेंटर नेहा अग्रवाल एंड प्रदीप दास, दोनों को friends thank you so much. और सभी को देखिए थैंक यू। आप लोग देखिए कमेंट ज़रूर किया करें जो भी हम आप लोगों से टेस्ट के क्वेश्चन पूछते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के क्वेश्चंस की। पहला क्वेश्चन क्या है, which city is called South India's Manchester? तो दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? दूसरा क्वेश्चन, इंटरनेशनल वुमेंस डे कब मनाया जाता है, यानी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? साथ ही में उसकी थीम क्या रही ये भी आप लोग ज़रूर बताएं। तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिए फटाफट से। और यहाँ पर फ्रेंड्स आज का ये हमारा सेशन हो जाता है कंप्लीट। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स, शेयर करें फ्रेंड्स अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लोगों से फिर मुलाकात होगी अगली इंपॉर्टेंट क्लास में। Thank you so much for watching this video.